राधी राधी आवरीवन वेलकॉम बेक तो माई चैनल एंड इस जोती है और आज की वीडियो में हम लोग टीचिंग अप्रिटूट के पचास क्वेशन करने वाले हैं और यहां पर हमारा क्वेशन नमबर वन है इंग्लिश वाले यहां से पढ़ लेना भई तो पहला तो व्याख्यान देने से वैसे चीजे सही नहीं होती है बट यहां पर दो अप्शन को अगर आप देखेंगे तो आपको लास्ट वाला सही लगेगा क्योंकि छात्रों की रूची के अनुसार समगरी देना तो यह भी है कि हम उसको उसके इंटरस्ट के अकॉर्डिंग दें ताकि उसकी सेल्फ स्टडी है की जो विकास हो ठीक है तो उसे साब से यह तीनों आप्शन सही है तो यानि कि हमारे डी आप्शन सही हो जाएगा अगला क्वेशन है मारा क्वेशन नबर टू शिक्षक के रूप में आप रात्मिक्ता देंगे आप एस टीचर आप किसे प्राइवरिटी देंगे अपने व्यक्तिकत कारे को कि अपने परस्रेल काम को नहीं बच्चों को टूशन की कक्षाओ करेंगे कि बड़े टूशन लगवा लगा लगना फेल लो जाओगे तो वे तो गलत है टूशन को अपना तो बढ़ावत दोगे और नोहीं टूशन कि बात करें तो कक्षा में आपके दरिश्टी में सबसे महत व्यक्तुम है तो कक्षा में आपकी दृष्टी से सब से महत पून क्या है वैसे इस्तित फरनिचर की भई धरेंगर फेनर होना चाहिए शिप्षक का क्थन बयान मैं बनाभ स्टेत्मेंट Ov टेचर स्फिक्षन स सबसे जाथ जाए तो नवीन, स्टिक्ष्ट एम्पोर्टेंट है, जो सिंधिया говоритьी हिए हमारे समेरे नए स्टिक्षन पार्षानशा करते हैं, फ़सकि फिर पीच्षक त्योंस, कुर श्टिन बाष्टर है, बड़ा सुन्दर है मित्रता पूर्ण वैवार कितना फ्रेंडली बिहेवियर है हमारे टीचर का या हाजिर जवाब हमेशा हाजिर रहता है या फिर अच्छे आच्रण के साथ प्रभावशारी शिक्षन तो इसका हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा कि उसका अच्छा आच्रण ह इफेक्टिव टीशिंग अलॉंग विद गूड कंड़क ठीक है और प्रभावशारी शिक्षन है कि वो इतना मतब इफेक्टिव तरीके से पढ़ाता है तो उस चीज़ को बच्छे जादा प्रशन सा करते हैं ठीक है क्वेशन नमबर हमारा फाइव है यदि कोई छात्र कक्षा में गलत प्रशन पूछता है तो आप क्या करेंगे उस पर ध्यान नहीं देंगे गलत है उसे अधिक ग्रेकार देंगे बेटा ले दस पेश का होंबग देंगे अब तू कर इसको तो यह बिल्कुल गलत जाएगा थिवाइख करेंगे ऐसा क्यों किया है और टीजिंग अप्रटूटूट में थ्रूट गड्याशन पर सिधर साइव प्रतिकां कहला ही बच्छे को घलत कर रहा पको हैं क्या तो अगलत ग तूसमे वाले अपने गलती नहीं है और अभी एंट्रंस के लिए ब सम्साय और नही जोब बचानी हो उसके लिए भी ध्यान लगेंगे आप बच्चे को कुछ नहीं गएंगे ठीक है ओके क्वेशन नमर वारा सिक्स है शिक्षन के लिए प्रियास करना पर्तेक्ष रूप से वेतन के समानुपात है मतलब आप टीचिंग के लिए एफट्स लगा रहे हैं करना पर्तेक्ष रूप से वेतन के समानुपात पर है कि टीचिंग के लिए एफट्स लगा रहे हैं कि नहीं मैं तो ऐसे नहीं ऐसे पढ़ाऊंगी बच्चों को इतने अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा या पढ़ाऊ क्या नहते हैं यह आपके क्या राई हैं ञड़ी नगा राट यहां सकती चैनल के वह भूछ एन्वर कौन, वभी जिएह नंबर 7 कई कर वे जीवन जिएवन में अधिक सदलता पाने के लिए क्या है? भागेशाली होना, धन होना, अच्छे घराने में पैदा होना, परिस्तियों के साथ अच्छा समयोजन, तो D option इसका सबसे बढ़िया उत्तर है, क्योंकि आप situation के साथ समयोजन कर लेते हैं, तो आप सपल हो जाते हैं, ठीक है, और भागेशाली तो भागे मैं 1% ही बिलीव करत अच्छे घरान में पैदा होने से आप सफलता प्राप्त कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है, परिस्तियों के साथ सामजसे बठाए रखें, जो मिल रहा है उसी में चलता चले, ऐसा नहीं है, तो बस और एक रंग दे बसंती मुवी का डायलोग है, या तो जो हो रहा है द और अगर नहीं एकसेप्ट कर सकते हो तो उनको बदलो, क्यों परिशान रहने से कुछ फाइदा नहीं है उन चीजों के बारे में, कोई भी चीजों कोई भी सिच्वेशन हो, लग में बहुत सारी सिच्वेशन होती है, तो दो यह आप्शन होते हैं, या ऐसे ढ़ल जाओ उ खुछ बाते में बता देती हो, एक्जाम कब होगा, तो उसके लिए में वीडियो बना चुकी हो, आप लोग प्लेलिस देख लो जाके, दूसरा, एक कैंडिडेट है, बहुत जारा क्वेशन करते हैं, यह यहाँ भी आएगा, यहाँ भी पुज़ जाएगा, थामने देख उसमें बताया होता है मैंने कि किस का है, बीएड का है, डीएगड का है, यह स्पेशल बीएड का है, तो प्लीज तो उस चीज़ को थोड़ा से एक बद चेक कर लिया करो, और यह चीज़ मैं आपको अपनी हर वीडियो में बताते हूं कि I am not a special YouTuber, मैं YouTuber नहीं हूं कि मैं प्र मैं बताया है आपको कि ओनलाइन एकजाम को क्यों हो फ्रेंड स्टिल मुझे मैसे जा रहे है, मैं उसी वीडियो के नीचे मैसे जा रहे है, मतलब आप लोग वीडियो नहीं देखते हो ध्यान से है, मतलब वीडियो प्राने का क्या फायदा, मतलब 4000 something होने वाले हम लोग, हम मारी फैमिली उनमें से मालो 2000 MP वाले मुस्से जड़े हुए है, तो वह 2000 ऐसे कोमेंट करेंगे, तो आप खुछ से सोचो, अधो लोग लगागे, कैसे कोई बंदा कैसे पॉसिबल हरे को रिप्लाइ करना, तो प्लीज तोड़ा सा हिसी से की रिक्वेस्ट है, कि आप वीडिय परिक्षा में कक्ष निर्शक काया करू邊, जो रहा है, तो विद्यवाले के परदानाचाहा का पूतर भी परिक्षा दे रहा है, वी तो आप तो प्रिक्षा है थे रहा है, तो यांदि वेपी अनुचण सादन का प्रियोग करता है, बैट नेडिकां कर दो महित एकित्वी क करेंगे अंदेखी बिल्कुल भी नहीं करेंगे परधाना चारे से शिकायत करेंगे कि आपका बेटा ऐसे कर रहा है और लास्ट है हमारा आप उसे अनुचित साधन प्रियोग के अंतरगर्थ पंजित पंजिकरत करेंगे ठीक है तो इसमें डे वाला ऑप्शन सही हो जाएगा ठीक है मुझे ऐसा लगता है क्योंकि देखो यहां पर जो चीड प्रॉबिटिड है जो मतलब मना किया गया है तो अब्वेसी बात है वो तो फिर हम जो अनुचित साधन उसने इस्तमाल किया है बच्चे ने तो उसके अंतरगर्थ हम उसको पंजिकरत करेंगे कि इस लेते है ना तो मेरे हिसाफ से एक्षन लिया जाना चाहिए तो डी ओप्शन सही हो जाएगा बाकि आपकी क्या राय है और जिन जिन कोशन पर राय मांग रही हूं प्लीज अपमी राय दिया करो ठीक है क्वेशन नमर नाइन है दूरस्त शिक्षा के बारे में आपकी क्या सब्सक्राइब कर रहा है और यह क्वेशन मैंने भी जामय के पर सॉल्व कर रहा था उसमें आया हुआ था जो हमारा ओपन डिस्टेंस है और अभी आप एंपी से ओपन से करोगे ठीक है वह भी ऑपन उनिवस्टी है तो यह है शिक्षा के प्रचार है तो अच्छा प्रयास है बिल्कुल और विद्यारतियों के लिए आर्थी कलाब का सुरूत है कि मतलब बस बच्चों को एकनॉमिक के लिए प्रॉफिट देता है गलत है इससे प्रति दिन विद्यालन नहीं जाना पड़ता और यह ठीक है मतलब घर बैटे शिक्षन सामगरी उपलब दो चाहती है यह है लेकिन यह शिक्षा के प्रचार का अच्छा साधन है यह तो यह हो जाएगा कही ना कहीं एजूकेशन को जैसे जो लोग नहीं जा सकते हैं तो उसले बैस्ट वाला चूस करना है मैं शिक्षक बनना चाहती हूं क्योंकि मुझे नौकरी की आवश्यकता है नहीं इस वैवसाय में अच्छा वेलतन है नहीं अन्य वैवसाय में कम छुट्टिया है नहीं शिक्षन में मेरी रूची है ठीक है और ये बात मैं सच बता रही हूँ जो इंसान इन तीनों ओप्षन के लिए आता है ना जॉब में टीचिंग में उसका चेहरा देखने लाइक प्रस्टेश होता है जो इंटरस्ट से आता है उसका चेहरा में छोड़ा खिला मिलें और वो सब्सक्राइचृत्स होता है ना चिल्टowers में भूचा वाल एजिम उस फिप्स्तंतर है और बहुत बहुत जादा हुआ जब करेदा टीचिंग को लेकर मैं बहुत जादा पैसिन नौकरी है, सेलरी है, छुट्टिया है, बच्चे पल जाएंगे, घर भी देख लेंगे, यह भी देख लेंगे, तो वह जस्टिफाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा है, तो इसलिए मैं हर किसी को सजेस्ट करते हूं कि अगर आपका इंटरस्ट है, क्योंकि 40 बच्चे भी नहीं समाल पाओगे, बहुत परक पड़ता है, शिक्षक का एक मुख्य कारे है, विद्यारती को पढ़ाना, सीखने के लिए विद्यारती को प्रेरित करना, गरीब विद्यारती को उपचारात्मक शिक्षन देना, ठीक है, तो इसका D हो जाएगा, कि विद्य जा सकते हैं, उपचारात्मक शिक्षन तो यह गलत जा रहा है, ठीक है, तो यह नहीं करेंगे, हम लोग B option पर जाएगे, B हमारा करेक्ट हो जाएगा, कि सीखने, जो मुख्य कारे पूचा गया है, कारे तो यह थी नहीं है, लेकिन मुख्य पूचा है, तो B option करेक्ट है, य Question number 12 की बात करते हैं, अच्छे कारे के लिए शिक्षकों का उच्वेतन, उच्वेतन, उच्वेतन है, कि अच्वेतन के लिए टीचर को, मतलब, incentive क्या हो सकता है, प्रधाना शारे दोरा प्रशंशा, विध्यारती दोरा प्रशंशा, उच्वेतन समाद दोरा प्रशंशा, द प्रिंसिपल जफ करें, तो दोनों में बहुत फराख होता है, तो बच्चों वाला जो एड्मायर आपको मिलता है, वो सच्में बहुत अमेजिंग होता है, बहुत एकदम पावर बूस्टिंग वाली फीलिंग आती है, कुछ तो हम कर रहे हैं, कुछ तो अच्छ तो में नमबर मिलेंगे नहीं मिलेंगे थोड़ा बड़े लेवल पर चुटे वच्छ एकदम प्योर हार्टे होते हैं, कुछ नमबर 13 है, विद्याले में अनुशाशन हींता के कारण है, तो शिक्षा प्रणाली, शिक्षकों में तालमिल का भाव, शिक्षकों में जिम्मेदा करनाली को फोड़े भाव, प्रशाशनी का अधिकारी को स्ताना नत्रन के प्रशाशनी का दिकारी बहुत ही लेवल होगी है तो इसको तो विद्याले में तो शिक्षा प्रणाली को हम जिम्मेदारे ठेराएंगे, तो नमबर 14 है, आपके नुसार शिक्षा होनी चाहिए, ब साथ जीवन उप्योगी तो बंडले डायमेंशनल इंटोवर्ट इंटोवर्ट तो होनी नी चाहिए समाजिक तो नहीं कह सकते हैं वेवसाय के साथ जीवन उप्योगी देखो मुझे लगता है अगर महात्मा गांदी जी की तरफ जाएं तो डी ऑप्शन होना चाहिए मुझे ऐसा लगता है इसमें कि मल्टी डायमेंशनल हो ली चाहिए वेवसाय कनेक्ट कर दिया है तो आई डूंट तिंग सो कि यह होगा इस क्वेशन पे अपनी राय जरूर रखना और यह तीसरा क्वेशन है अभी तक पचास क्वेशन में से जिसमें मैं आपके राय मांग रहे हूं और उम्मीद करते हूं कि आप लोग अपनी राय जरूर रखेंगे तो मुझे लगता है इसका करेक्ट आंसर होगा वैशन नमबर 15 है हमारा च्तरों में अनुशाषन बनाय रखने के लिए एक शिक्षक की कौनसी भूमी का सरानी है प्रसाशनिक शमतएवा मच्छा अच्रण शिक्षक का व्यक्तितव शिक्षक का मान सिक्षतर शिक्षक का वेवहार ठीक है आप अपनी क्लास में अनुशाशन बनाए रखना चाहते हैं उसमें आपका जो है क्या बोलते हैं कौनसी भूमी का सरानिय इनमें सिर्भी को आप आप वो करेंगे तो यह शिक्षक का वेवहार शिक्षक का व्यक्तित वे शिक्षका माल सिकस्तर तो इसमें मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारा है प्रशाशनिक शम्ता ठीक है आप किस तरीकी से मैनेज करते हैं चीजों को administrative capacity and good conduct आपका जो आच्रण कैसा है उससे उससे define होता है कि आपकी class में कितना अनुशाशन रहेगा तो question number 15 का answer A 16 पे हम लोग आ चुके है निम लिखित में से कौन सा गथन सही है सही है पूछा है इनोंने कि शिक्षा हमें पूर्ण संतुष्टी वा आत्मबोत प्रधान करती है बिल्कुल करती है शिक्षा समाज में हमारी प्रतिष्टा बढ़ाती है बढ़ाती है शिक्षा समाज के लिए लापकारी है बिल्कुल है तो यानि सारे सही है तो यह हमारा D option सही हो जाएगा अब question हमारा है 17 प्रगतिशिल शिक्षा जिसका concept जॉन ड्यूवी ने दिया था यह लोग आप यह question यह आप यहाद कर लीजिए progressive education है इसका concept जॉन ड्यूवी ने दिया था ठीक है प्रगतिशिल शिक्षा लिम्नेकित में से किस कथन से संबंदीत है तो पहला है शिक्षक सूचना और प्रादिकार के प्रवर्तक है बस मतलब teachers are the organizers of the information and authority क्या बस वो information देते हैं गलत ज्यान पर्टेक्ष अनूबव और सायोग से उत्पन होता है और सी है हमारा अधीगम तत्थ्यों के एकत्ते को तत्थ्यों के एकत्ते करने की बात हो रही है factual चीज़े और कोशल में प्रिवेंटा के साथ सीधे मार्क पर चलता है यह नहीं होगा ठीक है तत्थ्यों की बात बच्चा को करके सीखने पर बल देता है तो ग्यान प्रटेक्ष अनूबव और सायोग से उत्पन होता है तो इसमें जो प्रगतिशिल जो हमारा प्रोग्रेसिव एजुकेशन हो बेसिकली हमारा बी आउप्शन सही हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहां पे बच्चा करके सीखे और उसको मतलब प्रटेक्ष अनूबव और डारेक्ट एक्स्पीरियन्स वाम उसको यह ना बताए कि बिटा यह जाडू है और इसे सफाई करते है ठीक है यह गमला है और यह ऐसे बनता है वो गमला बनाना सीख रहा है जाडू लगा के देख रहा है ठ आतात पर रहे हैं तो अब यह जो पचास क्वेशन आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं ऐसे ही क्वेशन टीचिंग अप्रिटूट के अंदर आते हैं और यह आपसे पूछ जाते हैं और मैंने आपको जैसे की बताया है इसमें कुछ रटने वाली चीज़ा नहीं यह सब बेसिक concept है समच के आपको answer करने है इसमें कुछ रटने वाला है नहीं तो इसलिए मैं चीज़े आपको सासा समझा रहे हूं तो इसको समचते जलिए तो यहां पर हमारा है क्या है क्या है teaching aptitude क्या है तो section के प्रती समरपन शिक्षक बनने की इच्छा रखना देखो इच्छा नहीं आएगा शिक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक किस तरीके से बच्चों के साथ handle कर सकते हैं किस तरीके से हम उनको environment दे सकते हैं ठीक हैं तो हमारा जो teaching aptitude है वह हमारा होता है कि शिक शिक बनने के लिए सबी वांची दियो गता है रखना तो हमारा C option सही हो जाएगा 19 है हमारा अध्यापक की कारे चमता को बढ़ाया जा सकता है कैसे बढ़ाया जा सकता है उसको प्रमोशन देके पदनुपत्ति देकर या अध्यापक की कारे की सरहाना करके कड़े विद्याले प्रशाशन द्वारा अच्छा वेतन देके तो अध्यापक के जब हम देखो किसी के आप काम की सराहना कर दो वो वैसे खुशी से फूला नहीं समाता ठीक है किसी को गुस्सा भी आ रहा हो तो प्यार से बोल दो तो ठीक है प्यार से बोल दो किसी चीस की तारीफ कर दो तो बड़े खुशी से चहक जाते हैं तो ऐसे सिक्षित बेरोण ओर एक कारन क्या है कि लोग सिक्षित भी है और payer है क्या है उद्देश्य हींची शिक्षा सरकार द्वारा रोज्चार की स्रद्रणी का न होना सिक्षन संस्थानों के अपलबद था घटिया सिक्सथरकि到底 कैं तो यहां पर तीनों को कड़ते तो हमारा कोई नहीं है हमको समाज नहीं बोला है कि बटा कर ले यह हो जाएगा हमारा खुद का क्या एम है और जिंदगी सिर्फ आई पैदा हुए और नौकरी करने के लिए अप लोग पैदा नहीं हुए यह इंसान का ही जन्म होता है जो हम कुछ समाज में परिवर्तन ला सक जो की अраш extreme कर लेड़ सकते हैं और एक गिव इन लुँम्हिशन नहीं उतिजु पुरे संसा बदल सकता है आप जीवन इंदभा तो आप मैं कर दोड़ार घए तो वहाँ पर यह कोट लिखा रहा मेरा फेवरेट कोट है यह तो यह बाद सज्ज है मतलब ठीक है मतलब है ना तो ऐसा नहीं है कि सिफ जौब के लिए यह लाइफ में एक एम होना बहुत जरूरी है कि आप क्या करना चाहते हो ठीक है तो वह चीज होना जोब तो सभी करते हैं आप क्या ऐसा अलग कर रहे हो तो थोड़ा से फरक होता है बाकि नौकरी तो सभी कर रहे हैं क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए प्रभूत्व वादी साधारन लोगतांत्रिक अधिनायक वादी तो नायक वाएक कुछ नहीं बनना है लोगतांत्रिक बनना है ठीक है डेमोक्रासी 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 ठीक है ओक यहां पे क्वेशन पूछती हूं आंसर करना आ जंता का जंता के लिए जंता के द्वारा ये परिभाशा है लोगतंत्र के डेमोकरसी की किसने दिया है ये बताना मुझे कॉमेंट करके ठीक है दुबारा बोल देती हूं जंता का लोगतंत्र जंता का जंता के लिए जंता के द्वारा ठीक है ये किसने कोट दिया है ये मुझ में पासवास होगा तो किवेटि को विद्वान बनाती है व्यक्ति को धनोड पारजन के लिए समर्थ बनाती है व्यक्ति को स्वाव लंबी बनाती है उप्र्यूक्त सभी आ जाये विध summarize के स्वास्त के लिए राश्ठ खिलों के लिए तयार कर ना सब चीजह अब इसके इन दर इंक्लूड होजएगी तो सहीज होजएगे ठीक है और आप सीर्वांगेंवाले को क्लिक कर देना तु के जो करण rage होता है वो होता है overall development of children ठीक है 25 है मैं अपने विध्यारतियों के प्रति वहार करना पसंद करूंगा पिता के रूप में मित्र के रूप में निर्देशक के रूप में उपर्यूक्त सबही तो आप पिता तो बननी सकते है निर्देशक भी नहीं हो सकता ठीक है और यह नहीं हो सकता तो मित्र के रूप में एक फ्रेंडली बिहेविर हमें रखना चाहिए बच्चों के साथ और आपको आस पास का शोर डिस्टब कर रहा होगा बट यह जिस फोन से मैं recording करें उसमें pause वाला option नहीं है अगर मैंने वीडियो को pause कर दिया तो फिर में दुबारा से record करनी पड़ेगी प्लस फिर मुझे editing करनी पड़ेगी तो इसलिए थोड़ा सा adjust कर लो question number 26 है एक प्रधाना चाहरे अपने अध्यापकों से आशा करता है आग्या पालन की योगता और ज्यान की समर्पन और निष्टा की तो उप्यूक्त सभी ये सभी चीज़े एक प्रिंसिपल चाहता है अपने टीचर से question number 27 है यहाँ पर कुछ विद्यारती है आपके कक्षा में देर से आते हैं मेरी क्लास में दो बच्छे ऐसे हैं जो डेली लेट आते हैं क्या ही किया जाए तो ऐसे सिद्वी में आप क्या करेंगे मैं बताती हूं मैं क्या करती हूं मैं उनके लिए क्लापिंग करवाती हूं पारदे से लेट आते हैं मतलब नहीं बमानते में कुछ बच्चे कब अपरोब्लम होती है से एक बच्चा है में थोड़ा सा सीचा घर में चोड़ने वाला नहीं है तो वह तो बच्छा पर्वेश की नहीं देंगे मैं तो बील्कुल भीया बीनुक्ल करती कि बटा अंदरी मतलब निकल ले घर वाबिस तो यह तो मैं बिलकुल नहीं करती अभी भावक को बुलाएंगे देरी का कारण देखो कारण वाला मतलब आसपरोस मैंने बात की कोई और बच्चा आता हो तो आप उसके साथ इसको जल्दी भेच सकते हैं तो इस तरीके से यह चीज काम कर गई और बच्चा आ रहा है ठीक है टाइमली आ रहा है और बागी दूसरे बच्चे के साथ मैं डील नहीं कर पा रही हूँ कुछ और ब बैठ बैट जाहेगा तो यह हमारा हुजाएगा भी आप्शन सही त उसके के बाद हमारा question number 29 है अभी भावक अपने बच्चों के अध्यापकों से आशा करते हैं निश्पक्ष व्यवार की बिल्कुल कि हर हर पेरंट्स आते हैं कि उसका जो टीचर है उसके बच्चे का वो मताब बायस्ड नाओ ठीक है निट्रल बिहेवियर हो उसका और सहाना बूति एवन प्रेम पूरवक की तो ए और भी हमारे दोनों आप्शन सही हो जाएंगे question number 30 पर finally हम लोग पहुंच चुके और आदे घंटे की वीडियो अल्मस्ट बन चुकी है और शायद 10-15 अमने टॉर लगेंगे question number 30 है आधूनिक समय में विद्ध्यारतियों को अध्यात्मिक्ता का ज्यान देना अगर आप बच्चे को आज के टाइम में अध्यात्मिक्ता का ज्यान दे रहे हैं पिछड़ापन दर्शाता है या असंबब कारे है आवश्चक है आवश्चक नहीं है बहुत आवश्चक है बहुत आप आध्यात्मिक्ता मुझे आज के टाइम से सच में लगता है और मैं अपने बच्चों को परसनली में बता रहे हूं कि मैं पढ़ाने से जादा उन बच बातेसे इसे सुन सके बिना जज की सुन सके और मेरे बच्चे कुछ ऐसे भी हैं जो ऐसे बाते बताते मुझे कि शायद वह अपने पेरेंट से भी शेयर ने करते मेरे पास फित ख्लास जो एक होता है तो टीचर को एक अपन नत्व रखना चाहें बच्चों के साथ क्या रे ब अध्यात्मिक्ता का ग्यान दिया जाना चाहिए और हमें भी शुरुरत उसको लेने की तूगी आवश्यक है question number 31 है विद्यार्य के सभी कारे करम में भाग लेना चाहिए क्योंकि सिखने का अफसर मिलता है आत्म विश्वास में विद्धी होती है question number 32 है एक विद्यार्य आपके कक्षा में दुर वेवार करता है तो आप क्या करेंगे उसे कक्षा में खड़े देखो पनिश नहीं करना बच्चे को यह ज़िए याद रखना चहां पनिश्मेंट वाली चीज़ है ना काट देना उसको उसे कक्षा से बाहर तो पनिश्मेंट चुप चाप अपना कारे करते रहेंगे इग्नोर भी नहीं करोगे बच्चे को कि बच्चा कुछ कर रहा है हरकती तो आप इग्नोर नहीं अपने शिक्षन को अपने शिक्षन सहाइक सामगरी को रूची कर बनाएंगे जो आप पढ़ा रहे हैं आप उसको इंट्रेस्टिंग तरीके से पढ़ाएंगे तो बच्चा दूरवेवार नहीं करेंगा तीक है वह बात अलगे कुछ बिल्कुल भी नहीं सुनता चाहे कुछ भी कर लो उनका उनको कुछ होगी नहीं सकता है कि अब यह पर पढ़ा रहे हैं और आपके लेवल पर इतने आफ़टो आपको वह करने चाहिए बाकि जो बच्चे कुछ करना नहीं कुछ होते हैं मत नहीं करना ही नहीं चाहते हैं तो फिर ऐसे में उनको इतलीस इतना एवल कर दो कि कल को मतब इतना भी नाओ कि बिल्कुल डल रहे जाएं थोड़ा सा उपर उसको लाई सकते हैं और बाकि बच्चे 70% जा रहे हैं तो वह बच्चा 30-40 तक भी आ जाए तो इनफ हैं 카o question no.33 है जो आपके रशनात्मक और व्याद अलोशना करता है उसके द्वारा उस उसे आपके द्वारा किस प्रकार मानना चाहिए जो मेरी रशनात्मक और व्याद अलोशना करता है तो मैं उसे एक मित्र की तरह मानूंगी और अनुछलचक की तरह आपके आलोचना कर राय है hai positive way में हा भी genuine अगर वो कर रहाए तो आलोचक कह、 कह सकते हैं हम उसे मित्र तो नहीं हो जाय со ठीक है मित्र टो वैसे चापलुस होते हां आ जो तो हो तो हमारा ब Cotties option हो जाएगा लोचक ठीक है और लोचक व crashed the critics होता है во जो सिर्फ हमें पॉजिटिव बाते ही निगटिव भी बताता है और बहुत अच्छे धंग से प्रसुट करता है ऐसा नहीं है तु तो जुड बोलती है बहुत जादा ऐसा नहीं है ठीक है आप उसको और किसी तरीके से भी बता सकते हो कि मतलब इस चीज को यह सच की तरीके से मुण पर बोला देते हैं डारेक्ट की से चीज को ठी है और कुछ होते हैं कि उस चीज़ों गूमा के बोलती है और वो आपको सही उसका मतलब बोलने का वह भी मिल जाता है कि वह बोलना कर चाहते है और आपको पूरा भी नहीं लगता है ना तो वह काल लोचक हो जाएगा ह 33 हमारा हो जाएगा, 34 है हमारा नैतिक शिक्षा के लिए कौन उत्तरदाई है, माता, पीता, विजले, समाज, उब्रुक, सभी, सभी के तवारा नैतिक शिक्षा दी जानी चाहिए, अभी तो पूरा नैतिक शिक्षा का हूलिया खड़ाब रखा इस टाइम पर, तो क्या ही बताएं 35 है हमारा छोटे बच्चों के लिए स्कूली शिक्षा में किस प्रकार का बोश अपेक्षित नहीं है तो यहाँ पर यह पूछा है कि in school education small children should not be burdened with लिखने का पढ़ने का ग्रीक आरे का विद्याले जाने का तो ग्रीक आरे का उनको छोटे बच्चे है उनको homework नहीं दिया जाता है ठीक है उसके बाद है 36 अपेक्षित नहीं है बोश अपेक्षित नहीं है 36 है हमारा यहाँ पर जब आपके बच्चे सखल होते हैं तो आपको कैसा लगता है देखो ईशा तो कोई टीचर नहीं करता है मुझे लगता है माबाप और तीसरा टीचर होता है जो अपने बच्चों की तरक्की से मतलब खुश होता है बागी कोई चौथा बंत होएगा वो तो जलता ही है तो ईशा तो बिलकुल नहीं होती है स्वासंतुष्टी हमारा हो जाएगा बी अब हम बात करते हैं क्वेशन नंबर 37 की और हमारे कितने क्वेशन रहते हैं अभी 13 रहते हैं और जल्दी ही पूरे हो जाएंगे जाएंगे 14-45 मिनिट दन हो जाएगा हमारा वीडियो इस अरगाा है शिक्षण का पहला और मुख्य उदेशे है। कि वास्तविक जीवन की समस्याओं के समादान है तो कोशल का विचास करना गयान प्रदान करना बस गयान प्रदान करोग glued aquilo कक्षामे वियाक्यान देना लेक्चर दोगे शेक्षारतियों के वियक्तिकत सम्बंद रखना, पर्सनल रिलेशन हर विच्चे से तो यह गलत हो जाएगा, तो यहाँ पर यह option सही हो जाएगा, कि वास्तविक जीवन की समस्या, उसे बच्चा कैसे निपट सके, उनमें ऐसी skills को develop करना, तो यह हमारा शिक्षन का पहला मुख्य उदेशे हो जाएगा, question number 38 है, और मैं यह बिना माइक के record कर रहूं, वीडियो, hope के अंदर leadership quality ही होती है, मुल्यों की कम ही होती है, values की कम ही होती है, तो उपरियोक समी, values किसमे, teacher में, और यहाँ पर values बच्चों की भी बात हो लिए, तो यहाँ पर D option हो जाएगा, 39 है, यदि आप धाना चाहरे है, जो की है नहीं, तो आप क्या करेंगे, उसको सब के सामने बच्च ए भी बुब भी यहाँ, तो सब के सामने डाटो के ऊसको एझ मैं वहाँ, जो की होती है, जो की कहीं कहीं, गलत चीज है, उसको कार्य करम के बाद मिलने के लिए लिए कहेंगे, कि भी बाद में आना उसके उत्तरदायि, उसके उत्तरदायि पताने जलना चाहिए, और तुम्हें टाइम पर आना चाहिए तो मैंसे नहीं आओगे तो फिर बच्चे कैसे सीखेंगे आना है ना तो क्या टीचर को उत्तर दाई तो अपने पता नहीं होंगे पता होंगे उसको है ना तो यह बताने के जुरूरत तर फिर तो डी सी कट जाएगा रिपोर्ट उसचदी कारे से करेंगे कि भई यह अब तेरी रिपोर्ट बेजेंगे आगे अब तू आ ले ठीक है तो यह तो बिल्कुल नहीं होगा पहले बात करने की बात होती है तो यानि कारेकरम के बाद उनसे मिलेंगे और अराम से बात करेंगे ठीक है तो B option सही हो जाएगा question number 40 है व्याख्यान अधिक प्रभावशाली तरीके से दिया जाएगा जो हमारा lecture होता है वो अच्छे तरीके से दिया जाएगा अगर शिक्षक तयार किये हुए notes को पढ़ाता है पहले से जो अच्छे notes की तयारी करता है विद्यारतियों को चर्चा वा विमर्श में व्यस्त रखता है प्रभावशाली तरीके से विद्यारतियों को शिक्षण अधिगम में व्यस्त रखता है तो इसका C option सही हो जाएगा कि बच्चों को चर्चा और विमर्श में अगर आपस में discussion हो रहा है बच्चों को engage रखता है जो teacher तो अगर वो engage रख पा रहा है तो उसका जो lecture method है वो ज्यादा effective हो जाएगा question number 41 की अगर हम यहाँ पर बात करें तो है निम्निक्षित में से क्या शिक्षण के लिए महत पूर्ण है कक्षण का अनुशाशन, शिक्षण के लिए विशेवस्तू, पढ़ने के लिए विद्यारति की ततपर था, ठीक है readiness of students to learn क्या, उसके बच्चे पढ़ने के लिए ततपर है, वो ज़्यादा important है teacher के लिए क्योंकि पढ़ने के लिए ततपर हो तो बागी तीन चीज़े अपने अभी होती चली जाएंगी, ठीक है आत्मानों भूते शिक्षक को बचाने में सहायता करती है जो empathy होती है, देखो एक होती है sympathy और एक होती है empathy, sympathy होती है हमें सहाना भूती होती है किसी के प्रती है अरे यह तो कितना गरीब है, अरे इसके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था ओ हो, यह तो बड़ा बुरा हो इसके साथ ठीक है, मुझे सहाना भूती है उसके साथ sympathy है, लेकिन यार उसने न ऐसा किया लेकिन मैं उसकी जगह होती तो मैं भी ऐसा करती मदब यह बच्चा लेट आ रहा है अच्छा इसके घर की problem यह है हाँ, लेकिन मैं भी इसकी जगह होती तो शायद मैं भी ऐसा करती मुझे भी ऐसा लगता, मैंने इस बच्चे को डाटा लेकिन मैं इस बच्चे की जगह होती तो मुझे भी मैं इसे मैं डाट रही होती तो मुझे कैसा लगता है ना और मैं स्कूल लेट गई प्रिंसिपल ने मुझे डाटा लेकिन मैं प्रिंसिपल के जगह होती है और कोई टीचर लेट आ दी स्कूल में तो मैं भी डाटती है ठीक है तो ये हमारी क्या होती है एमपथी होती है जब आप तदानुभूती आप बोल सकते हो जब आपने आपको सामने वाले के जगह रखके देखते हो तो वहाँ एमपथी होती है लेकिन जब आप बस ये बोल रहे हो है ये हो गया इसके साथ अच्छा होना तो नहीं चाहिए था तो वह आमारा हो जाएगा सिमपथी तो दोनों में फर्व कोता है ठीक है और कहते हैं कि जब एमपथी की भावना आने लगे ना लोगों में हमारे डाइट में भी ये बताया गया था कि बहुत सारे मसले वैसे हल हो जाएगे जब आपको अपने आपको दूसरों की जगह रखके देखना शुरू का देंगे तो 42 का हो जाएगा शिक्षक को बचाने में सहायता करती है पक्षपात से रूड़िवादित्सा से अपशब्दों से उप्युक सभी तो इसका सही आंसर हो जाएगा और होप आपको एमपथी और सिंपथी में फरक्त पता चल गया होगा Q43 है हमारा एक शिक्षक का उदेश्य होना चाहिए क्या होना चाहिए परिक्षक के दवाब के लिए विद्यार्तियों की सहायता करना अध्यन की में विद्यार्तियों की सहायता करना और दवाब से बच्चा कैसे निप्टे क्या बड़ा बादा के फेलोने का डर अलोशना का डर मुर्खतपून जवाब का डर देखो जब बचा सीख रहा है न तो बहुत बड़ी बादा है अगर उसको फेलोने का डर है अगर उसको अलोशना का डर है अच्छा मैं फेलो गया तो मतब स्वारी सीखने लगा हूँ और सीखने में कुछ गड़बड हुई तो लोग क्या बूलेंगे है ना अच्छा मैंने यह अंसर कर दिया मैं मुझे डाट तो नहीं लगेंगे तो यह वाले सीखने में बड़ी बादा होती है नहीं चीजे तो डी अप्शन सही हो जाएगा हमारा सभी 45 है कक्षा संप्रेक्षन होना चाहिए जो classroom communication है वो शिक्षक केंदर नहीं भी शिक्षक केंदर नहीं होना चाहिए समान्य केंदर जनरल सेंटर नो पाठ्थे पुस्ते केंदर नो ये छातर केंदर चाहिए चायल सेंटर एजुकेशन का कॉंसेट अभी कारंट में चल रहा है तो आपको बच्चे को केंदर में रखना है तो हमारा जो classroom communication होना चाहिए वो चायल सेंटर होना चाहिए 45 का भी हो गया 46 पे हमा लो आ गए है आप एक शिक्षक बनना चाहते हैं क्योंकि इसमें उत्तर दाइत्व कम है यह एक समर्पित वेवसाई है एक devoted profession है इसमें छुट्टियां धीक है यह एक पारिवारिक वेवसाई है कि family professional समर्पित है आप इसमें devoted होते हो पूरे तरीके से ठीक है अकाउंटेबल होते हो समर्पित होते हो बस अब तो यही जिससे देश के लिए समर्पित होते हैं ऐसे ही है कि ऐसा वेवसाई जिसमें हम पूर्ण रूप से समर्पित होते हैं question number 47 है शिक्षण एक प्रक्रिया के रूप में समलित करता है शिक्षण एक प्रोसेस के रूप में किसको समलित करता है विद्यारती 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 शिक्षक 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 अब इन दिये तो सेम हो गया इन में से चाट लो परदानाचार नहीं आएगा ठीक है विद्याले नहीं आएगा समाज नहीं आएगा पठी करम आज आएगा ठीक है तो यह ध्यान रखना यह जों डियो ने दिया यह कॉंसेट हमारा चाइल्ड करिकुलम और टीचर यह मैं आपको करवाओंगे आने वाली वीडियो में भी करवाया है तो इसमें आपका आजाएगा डिसकुशन मैथड अगर होगा तो बच्चे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिस्पेट करेंगे वाली नहीं आज का लास्ट चेकिंड क्वेशन है हमारा आप शिक्षण कारे में निम्लकित में से कहां कर पसंद करेंगे क्वेशन नमर हमारा 50 है जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेशन है और मेरा आज व्रत है मंडे का और फिर भी मैंने आज हिमत करके मैं कोशिच कर रही में वीडियो रिकॉर्ड कर से कूँ बाकि आज हालत कराब हुजाती है आज मुझे बस फल और पानी पे ज अवश्यक तनुसार बनाया गया हो योगत अनुसार बनाया गया हो बालक की रूची के अनुसार बनाया गया हो तो उप्रूट सभी इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है होप ये 50 questions आपके लिए helpful रहे कहीं कोई doubt हो तो आप लोग मुझे comment कर देना और जुन तीन questions में मैंने आपकी राय मांगी है वो please मुझे राय जरूर देना उस बारे में और बाकी आप लोगों का क्या खयाल है इस वीडियो के बारे में या कोई suggestion आप लोग देना चाहते हैं औ और पेडियो के लिए अगर आपको इस का पेडियो चाहिए तो टेलिग्राम ग्रूप पे जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक से लिंक है वहाँ से टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन करो और इसको डाउनलोड करो प्रैक्टिस करो बाकी वीडियो देखो और मौज में रहो जैसे पेपर दो अच्छे एच्छे से एक्जाम दो तयारी करो पंदरा से पहले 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 आपको एक्जाम देखने को मिलेगा तैंक यू सो मच एवरीवन और गुड नाइट जै बोले जै शंबू रादे रादे